यह बहुत चक्तिशा और यहां पर आप देखेंगे चतुर्द भाओ का जो स्वामी है चंदरमाद जो पढ़ाई वगरा ना फोर्थ हूस एजूकेशन वो भी यहां है तो उसके वज़े से भी बहुत अच्छा है और बहुत अंगिरत राज्योगाउस में यह बहुत सारी योग है अनगिरत नहीं इस चार्ट की बढ़ डिटेल शेयर कीजेगा भावजी जी इस विए और यह मेरा दोस्ते जिसको मैंने अपने चैनल पर भी इंवाइट किया था तो अभी मैं दूसरे गुल भाई का चार्ट दिखाऊंगा जो अभी जिनका मास्टर्स अभी डेनमार्क से खतम हुआ है यह भी बहुत पहुँचे लेवल के आदमी है तो इनका भी दिख रहा होगा आपको चार्ट हाँ जी बिलकुल बहुत अच्छे से तो इनका देखे इनका भी जो लगनेश ना वो भी द्वादस में है ना कुम लगन का है तो इनका भी लगनेश द्वादस में है और यह मकार राशी में है तो यह भी एकदम बोलने वालों में से नहीं है पहले आमने देखा था धनू में है तो विश्वास वाल है ये करने वाले है बिलकुल तो आभी देखें अभी यहाँ पर बहुत सुन्दर योग है जैसा आपका जो चंदरमा नववे में है मंगल के साथ है तो इसको शशी मंगल योगा बोला जाता है तो इनका मुझे मेसेज आया था ये हाली में अभी दिल्ली में है आज के दिन और आज आपको पता है ग्यारा थारिख है तो आज एकादसी है तो और एकादसी भी मंगल का ती थिये बतागी तो इन्होंने मुझे आज वाटसेप में फोटो भेजा कि ओ मैं ये पूरा व्रत कर रहा हूं 48 आवर्स का मुझे पूछ रहा है था कि वो एकादसी भी में लिखावा है कि मुझे सोना नहीं चाहिए वो वरत में ऐसा लिखावा है पाप मोचन एकादसी है अगर मैं दो दिन नहीं सोता हूँ अच्छा अच्छा तो लेकिन उनका ये डिटर्मिनेशन देख रहे है दिर्टा संकल्प ये जो चंद्रमंगल नवे में है ना उसके वज़े से हो रहा है और अब ही आगर आप देखें जो नवमेश है तो इनको भी आप बोलेंगे विवा हो या पूरी जिन्देगी में जबी आपको कोई प्रॉब्लम हो तो बस एक ही काम करना है अपने गुरु को फोन उटा के बोलो गुरु माराज ये प्रॉब्लम हो सब खतम हो जाएगा और ये जो नैसरगिक आध्यात्म का कारक है जुपिटर उसके साथ भी युक्ति है और यहां पर देखिए गुरु और शुक्र का युक्ति है लेकिन सिम्मराची में है यहां पर गुरु ज्यादा बल्वान है शुक्र से बिलकुल ये विवा के लिए बहुत शुब माना जाता है ये ये एक कॉंबिनेशन जो हमने देखा है और या आप और कुछ बोलना चा जो पहला चार्ट आपने दिखाया था उसमें भी लगनाधी पती की दिष्टी नवम भाव पर थी जो आपको शनी नवम बार्वे घर में बैटा था वो भी आएंथा उसको नाइंट लॉट दोनों को देख रहा था और जो इसके बाद जो बीच का चार्ट उसमें भी लग नाधी पती भागी भाव में धरम भाव में ही बैटा था तो यह जो inclination है towards religion वो मैं इसको लगन और उसको connect करके देखने की प्यास कर रहा था कि इसमें बहुत अच्छे से देखने को मिलता है और बाकी जैसे आपने सूर्य गुरु के उपर अभी सूर्य शुक्र, I mean to say गु का प्रफाव जादा होगा क्योंकि वो अपने मित्र की राशी में सूर्य की राशी में बाठा है तो इनका जो intelligence है वो आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं यह जो अभी तक बना रही है तो यहां बुद्ध वर्गोत्तम भी है एक quality ऑर है और आगर आप यहां देखे गए-बुद्ह आत्मकारक भी है बिलकुल- बिलकुल- तो यह सोचे ना आत्मकारक अस्ट्रम में है वर्गोत्तम है और उच्छ का है तो आदमी की जो अंतर आत्मा बहुत शक्तिशाल हो जी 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 उने एक बार कुछ सोच लिया कि करेंगे तब ये मूर्गे देखने वालों में से नहीं है ये भी बोलते नहीं रहते हैं हमारे मुताबिक ये वो सीधा जाके गुरु को पूछें के क्या है बताई ये मैं करूंगा बस भारत में न सला देना सबसे आसान गाम में किसी कुछ आता हो या नहीं आता हो सला देना सभी को आता है एडवाइस करना है चाहे वो अपलाई होती होती हो के नहीं होती हो अभी अभी जन दिखाऊंगा ये हमारे परम मित्र का है प्रॉब्लेम आए और बहुत खुशी होता है यह चार्ट दिखाते हुए तो अभी आप देखिए कहते कि लागन पर जो ग्रय है विश्टिक लागन का कुंडली है लागन पर जो ग्रय है वो सबसे इंपोर्टेंट होता है तो यहां पर चंद्रमा नौमेश है देखिए तो नौमेश लगन में मतलब गुरू इनके सीर के उपर बैठे हुए है इसका अर्थ यह है कि जब भी इनको लाइफ में कोई भी प्रॉब्लेम आए तो इनको हमेशा गुरू से सला लेना चाहिए ठीक है और फीर से यहां देखिए सात्वे नौवे का संबंद बन रहा है सब तो मेश फिर से नावम में आ रहा है तो एगेन वी सी की लगना नवम सप्तम मैं मेरा विवा और मेरे गुरू यह सब आ रहा है और यहां पर गज के स्रीयोग भी बन रहा है गुरू चंद्र केंद्र में फिर दसवे घर का स्वामी जो सूर्य है वो अपनी राच्छी में ब इसके वज़े से इनका जो सब्तमेश है वो भी नवम भाव में है तो उसके वज़े से भी इनका जो शादी विवा होगा उसमें हम यह बिना देखे कह सकते कि इनका स्पिर्चुल है बहुत अच्छा होगा और उपर से यहां में देखे ना यह काइंड ओफ फिफ्टी परस परिवर्तन बोल सकते हम पूर्णा परिवर्तन नहीं है यह यह मध्या परिवर्तन है मतलब कि आपका एक जैसे सब्तमेश जो है नवे में है लेकिन नवमेश सब्तमें नहीं है लेकिन उसको द्रिष्टी कर रहा है तो यह भी एक आधा परिवर्तन हम बोल सकते हैं तो साथ परिवर्तन हो रहा है तो यह भी बहुत अच्छा है और चंदरमा जो है यहां पर नीच के है लेकिन अनुराधा में है और केंदर में है और गुरू से यह इसमें है तो इसके वज़े से इनका जो नेचर है कभी-कभी थोड़ा ज्यादा भावूख हो जाते है तो इसके अलावा सब सही है और यह दिखने में भी बहुत अच्छे है क्योंकि नेसर की शुग रहे इनके लगन में है और यह हमेशा वो चंदरमा का जो ट्रेट है मेरा कोई शत्रू नहीं है इनको ना इसलिए मैं जब इनके साथ इंजिनेरिंग में था तो इनका जो नाम मत उनका एक नाम था अजात शत्रू येस अजात शत्रू अरथा जिनका कोई शत्रू नहीं है इनको सब पसंद करते हैं इनका भी बहेवियर वैसा है और यह हमेशा आध्यात्म के बारे में सुष्टे रहते हैं और अभी जो वो डेली में रहके आई-एस का प्रिपरेशन कर है तो वो ही प्लैन कर रहे है कि जब वो उनको मिलेगा कहीं तो वो ऐसे जगह जाएंगे जहां उनके गुरू पास हो उनके गुरू जगह से पास हो ताकि वो वहां उनके गुरू के साथ संग में रह सके तो यह तो नॉर्मल केस में नहीं होता है ना लोग तो बहुत कीजो और उन्होंने मुझे पूछा कि हमारा चांस है कि IAS यह सब पर तो हमने बोला आपका सुरिय दस्वे में है, गुरू भी है, बुद्ध भी है, बहुत स्ट्रॉंग चांस है इनका, इस सब में होने का, लगनेश भी एकादश में गया है ना, इकादश जो होता है, लार्ज ओर बड़े बड़े काम करना, लोगों से मिलना, तो यह बहुत ही, बहुत ही बढ़िया चार्ट है यह, तो अभी सब मर्दों के चार्ज दिखा है मैंने, इन सभी चार्ट में कुछ चीजे कॉमन थी, जैसे मैं 12th और 9th का कनेक्शन देखा था, कि दो कुल्डी में शनी देख इस कुंडी में अगर हम देखे, 12th Lord 9th हाउस में है, बढ़िया है यह, बिल्कुल, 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 और मतलब पूरा हार्मोनियस चार्ट है, देख रहे है, सब मतलब एकदम बैठ रहा है जगह में, और अभी एक स्त्री एक का चार्ट दिखाऊंगा, इनको भी में बहुत अच्छे से जानता हूँ, और इनका भी बहुत रुजान है आध्यात्म की तरफ, और इन्होंने अभी हाली में ही नया मंत्र शुरू किया है, और मैं अभी गौहाटी जैसे जाओंगा, इनको में मिलूंगा, और यहां में देखिये, तुला लगन का गुरू इनके लगन में है, दिखबल में, बहुत शक्तिशाली है यह, उसके बाद नवमेश बुद्ध भी वहां में आ गया, लगन में, बहुत सुन्दर है यह, और यहां पे भी लगनेश 12 में, बिलकुल, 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 बहुत ही सही है यह, और हां लेकिन इनका जो लगनेश वो नीच का है यहां तो उसके वाइसे इनका हेल्थ खराब रहता है इसी कारण अनावशक हेल्थ में कुछ ना कुछ इशू लगा रहता है मैंने इनको कुछ सॉजिशन्स दिये है तो अभी मैं जाओंगा तो मैं इंडिया जाओंगा 17 को तो सूरिय नारायन 14 को उनके पंचम में जाएंगे तो इनको इनसे मैं अच्छे से बात करूंगा ताकि यह मंत्र अगरा और अच्छे से कर सके तो यह देख रहा है अब कैसे हो रहा है और अभी गोचर में भी इनका गुरू लगन में जा रहा है बिल्कुल तो गुरिय और सूरिय जब पंचम में ये करेंगे यह होने वाला है इनका साथ अच्छा तो इनके यहामें भी देख रही है मापुरुष योग तो यह भी सोचने बोलने वालों में से नहीं यह भी करने वालों में से और यहामें अगर आप देखे तो पंचमाधी पती भी चतूर्थ में है चतूर्थ भाव जो है हमारा डाइरेक्शन बताता है लाइफ में और पंचम भाव बताता है कि हमारा पूर्व जन्म पुन्य कैसा है, फिवर थाउस, पंचमर जब चतुर्त में हैं तो बताया जाता है कि उनके पूर्व पुन्यों के वज़े से इनका लाइफ में जो गती है बहुत अच्छा होगा, इसलिए इनका जो इंटेलिजेंस है, जो तो इनका जीवन में बहुत ही प्रगति होगा ये जो दशमेश है दशमेश भी पंचम में है ये और ये शतभीशा नक्षत्र में है वजए से ये बहुत अच्छी डॉक्टर भी है शतभीशा जो हंड्रेड फिजिशिशिंग करें तो अभी इन्होंने वो मास्टर्स का एक्जाम दिया था इंडिया में जो बहुत मुश्किल है वहां में बहुत ही अच्छे नंबर से पास हुई है और आभी इनका नया शुरू होने वाला है आपए फिर से यहाँ पर देखिए सब्तमेश मंगल फिर भी गुरू और बुद्ध के साथ यूति में हैं देख रहे हैं बहुत ही बढ़िया है इधर जो है वो गुरू या लगन या लगनेश या शब्तमेश इंके साथ यूति में हैं या द्रिष्टी डाले हुए तो बहुत ही सही और वो कहते है ना अंग्रेशी में कि I sing on the cake है तो सारे हो लेकिन करेगा थोड़ी आदमी ये वो सनी माराज दे देंगे बिलकुल ये होने और करने में बहुत फराख है बहुत फराख है यही वो चार्ड से जो मैं दिखाना चाहता था और हम तो बाते करते जा भी सकते ना घंटो तक ने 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 मैं वही इस चार्ड से बिलकुल मैं ये देख रहा था कि दोनों बुद्धी के ग्रेग गुरू और बुद्ध दोनों लगन में दिखबली होकर सिथ है और मैं पूछने वाला था कि क्या प्रोफेशनल लाइफ इसकी रही होगी डॉक्टर आप में बताया शत्विशज जो शत्विशा नक्षत्र है उसकी संस्कित में मेनिंग होता शत्व मतलब सौ और विशज मतलब वैद्य तो नॉर्मल में माना जाता है कि ये फिजीशियन और अच्छे हीलर होते हैं साथ बैटोगे तो इनसे कुछ न कुछ एक पॉजिटिव एनरजी प्राप्त होती है ये बताया जाता है जैसे आपने बताया बाकि जो दूसरा आप कॉंबिनेशन बतारे हैं जो समझ में आया कि सोचने वाले तो बहुत है लेकिन करने वाले वो हैं जिनका शनी मजबूत है जिनने उस योग को प्राप्त करने के लिए एफर्ट कर रहे है जो आप पढ़तालिस ग्राप की नीन एफर्ट करने के लिए रेडी होने वाले बंदे कम होते हैं और अगर यह उनमें से है तो हैट्स आप है इसलिए मैं वही चार्ट्स लिया जो करने वाले लोगों के है बिल्कल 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 बिल्कलने वाले तो और हजारों चार्ट्स है मेरे पास नहीं है मंगल गुरू का लेकिं उतना भी बड़ा सत्रू नहीं है बुद्ध तो ये भी बहुत अच्छा हो जाता है और सनी से भी द्रिश्ट है तो इसके वज़े से बहुत ही आच्छा चार्ट है ये और सब्तमेश भी इनका लगन में है नावमेश के साथ द्यूती में गुरू जो शष्ठेश है यहां पर शिक्स्ट लॉड तो शिक्स्ट लॉड जब लगन में होता है तो आदमी में जो क्योंकि चटा घर वो दर्शाता है कि हम तपस्या कितना कर सकते है जिंदगी तो जब चटे घर का स्वामी लगन में हो इस्पेशली जब दिगबल में हो तो यह दर्शाता है कि आदमी में तपस्या कर पाने की जो शक्ति बहुत ज़्यादा है और यह वो लड़की है जिदोंने अभी कुछ मंत्र जाब चालू किया है लेकिन उनके घर वाले ना उनका मजाग उड़ाते रहते है तुम डॉक्टर हो ना मतलब इंटेलिजेंट हो आजकल के जमाने में इंटेलिजेंट का मतलब क्या बेवकूफ ही आदमी जितना बेवकूफ है उसको इतना उतना इंटेलिजेंट बोला जाता है आजकल है कि नहीं तो इसका इसके वज़े से यह बोलते कि नहीं मुझे किसी का नहीं सुनना है वो बोलती है कि मैंने बोला ह तो आप बोलिए इनके उपर ये देख रहा था कि जो काम त्रिकोर तीन साथ ग्यारा भावजी ने हम कामा ट्राइन बोलते हैं उन तीनों के स्वामी इखटे होके नेटेव के लगन में आ गए और तुला राशी में आए हैं तो मैं जानना चाना शादी हुई की नहीं और शा 24 कंप्लीट होने वाला है और उसके बाद लगभग दो-तीन सालों में शादी हो जाए हाँ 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 हो इनका जो पूरा कुणलियों मैंने देखा है ये बहुत उपर जाएगी फ्यूचर में मैंने ये तक प्रेडिक्शन दे दिया है कि आप इतना उपर जाओगी कि एक दिन मुझे भी एपोइंटमेंट लेना पड़ेगा है विल्कुल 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 अच्छा मैं एक चीज़ यहाँ पर और कहना चाहूंगा भाभाजीत आपने यसे बताया अब मान लीजे कोई लड़का अगर में पास इस तरह की पत्रिका लेक तो ऐसे चार्ट में हम बुलते हैं कि यू शुट गो फोर अ मैरेज मतलब इससे बढ़िया आपको जीवनसाती नहीं मिलेगा उसका दीजन क्या है कि सब्तम भाव आपके जीवनसाती का है और उसके त्रिकोन भाव के स्वामी तीनों इखटे होकर लगन में विराजित है हाँ हाँ लगवग एक साल हो गया भी ये लड़की एक साल से रोज गीता का एक स्लोग पढ़ती है सुबा और एक स्लोग रात को वाव तबी भी इसके आजू बाजू में इतनी लड़किया होती है सब बोलते रहते हैं ओ मेरा बॉइफरेंड मेरे लिए लाल गुलब लेके आता है मेरा बॉइफरेंड मुझे बेल्जियन चोकलेट्स देता है ओ जो बेवकूप बना के ना किदर से उठा के ना बेल्जियन तो इसका एक ही प्रोब्लेम इस लड़की का जो मुझे पसंद नहीं है ये वह भाई का बहुत सुनती है आच्छा तुम सुनो लेकिन उन लोगों का सुनो जिनका सुनना चाहिए तो तुमारा भाई तुमारा मजाक उड़ाता है क्योंकि तुमारा जब समस्या आएगा तुमा अपनी बहन को मंत्र करते देख उसका मजा कुड़ाता है तो मैं तो बोलता हूं ऐसे भाई से दूरी रहो तो वही है एक साल से सुवा एक स्लोग पड़ेगी रात को भी एक स्लोग पड़ेगी तो बहुत ज़्यादा इंक्लिनेशन स्ट्रॉंग है इसमें जो मैं आज समझ आपने जिस तरह से बताया उसे साब से कि सब्तम और नवम का संबंध होना कही न कहीं spiritual inclination दिखाता है after marriage और with your marriage perspective विवा की बहुत अच्छी definition जो आपने दी कि प्रभू की प्राप्ति के लिए आध्यम है विवा विश्नु का वाह और राशियों का इस्तमाल करते वे और भा अच्छली इंप्लाइंट होगा वो यहां बहुत और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मुझे लगा वो जो अपने आइसिंग की बात तो वो यह रहा कि भाई शनी बली हो सोचने के और करने में बहुत फर्क है और वो फर्क शनी हमें कुली में बताएगा तो बहुत अच्छा लगा वो सब में देखे शनी प्रोमिनेंट है दोनों में लगनेश है और बाकी सब में केंद्र में हैं और बली अवस्था में है आपने दिखाये थे और एक में मकर का बारवे घर में था तो वहां पर भी अपनी स्वराशी का था जी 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 बिलकुल जूर जाए तो और ज्याधा हो जाता है और लगनेश भी जूर जाए जैसे हमने किसे में देखा़ लगनेश 12 में लगनेश 12 जब 12 में तो 12 बहुज़ जिए guten लिए आच्छा नहीं बोला जाता है लेकिं हम देखते कि ये एरिया में अच्छा प्ले कर रहा है वो तो इसके वज़े से आदमी लगनेश जब द्वादस में रहता तो मैंने देखा है कि materialistic चीजों के लिए क्यों बुरा बोलते हैं उसको क्योंकि द्वादस जो है व्याय का है नुक्सान का जब लगनेश वहां बैठता है तो इसका मतलब क्या है लगनेश आप स्वयम हो अर्था आप अपनी बरवादी के जिम्मेदार हो कहते हैं वैसा बारवागर जो है डिटेच्मेंट का भी है तो जब बाकी ग्रह है आध्यात्म की और बताता है तो ये लगनेश जो द्वादस में है ये आदमी को इरिस्पॉंसिबल नहीं बनाता है ये आदमी को बनाता है कि चीज़े ठीक है मैं चीज़े करूंगा मुझे उपर जो देगा देगा मैं उसे एकसप्ट होंगा बिल्कुल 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 ब बारवा को नेगेटिव बोलते हैं, जैसे आपने कहा डिटैच्मेंट, मुझे ये फील होता है कि मोक्ष का मतलब है विरक्ति, आप साथ रहकर भी डिटैच है, आप इन्वाल नहीं हो रहें उसमें, इंटर्नल, और आपने येसे कहा कि बारवे घर में जाने के बाद अगर उ खैच होना चाहते हैं, बड भगवान आपको कहते हैं, वो दुख धायक होता है, वो कहते हैं, शमशान वैरा गया, ओ, मैरा कोई मर गया, मुझे कोई लेना दाना है, ये संसास थे, नया बॉइफरेंड मिला तो फिर से वापन चाहिए भी बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कु आपको दीरगायू बनाए और बनाएगा भी यही आशा है और थैंक यू सो मज़ भाबजीत आप इस चैनल पर आए और अपना ग्यान हमारे साथ बाठा प्रबु आपको अध्यात्मिग्रापे और इसी तरह आगे चलाता रहे कहीं मेरा कोई सयोग चाहिए हो तो मुझे नहीं नहीं बिलकुल बिलकुल भाबाजी भगवार ने चाहिए तो बांडिंग हमारी इसी तरह आगे चलती रहेगी और अल दी बेस्ट अल दी बेस्ट फो यह तैंक यू बहरे माच आपने बुलाया मुझे और मैं आशा करता हूं कि आपके सब्सक्राइबर्स के जो कमें है वो मैं अंसर कर पाऊंगा सब तो सायद नहीं कर पाऊंगा क्योंकि पूरा कुंडली देखना पड़ेगा बट आप लोग भी देख सकते कि इन कॉंबिनेशन में पास है की नि और एक बार एक आदमी ने मैंसे पूछा था कि मैंने एक ऐसा सिमिलर वीडियो बनाया था मोख्शा पर अपने चैनल में तो आदमी ने मुझे बुला आपने जितने combinations बता हैं, उसमें से एक भी नहीं है मेरे चार्ट में तो मैं क्या कर दो, मेरा कुछ नहीं हो सकता है नहीं, ऐसी बात नहीं है नहीं है तो आप शुरू कर सकते हैं कई भी सत्संग प्रोग्राम है तो वहाँ जाए शुरू के लिए तो next life में आपके horoscope में अशर भारे-भारे combinations मिलेंगे बिलकुल अगरी और यह चीज बहुत आती है आपने सही कहा, मैंने इंटरगास marriage पर एक article लिखा था शायद वीडियो अभी तक नहीं हुआ है तो उसमें लोगों ने लिखा कि हमारी कुली में यह combination नहीं लगते, तो मैंने का मैंने यह नहीं कहा कि इसके अलावा और कोई combination नहीं है मैंने यह कहा है कि मेरे अनुभाव में यह combination इस तरफ आपको ले के जाते है नहीं है कुछ और combination भी होंगे हम यहाँ पर सरवग्य तो नहीं है तो सारी knowledge लेकर बैठे है और वैसे ही जैसे अभी आपने कहा कि अगर मुक्ष के क्या combination हो सकते है या मुक्ष की तरफ tendency को represent करने वाले कुछ combination है और जिनकी कुल्डी में वो नहीं है वो नहीं प्राप्ट कर सकते है ऐसक मेख्याल से आपने भी ने कहा है क्योंकि सबके चार्ट में कोई भी ग्रह किधर हो किसी भी राशी में हो आपका दो चीज तो रहेगा आपका एक Jupiter रहेगा और दूसरा नावम भाव का स्वामी रहेगा अब आप बोलेंगे ओ उन दोनों का महादशा भी नहीं आएगा मेरे लिफ में दोनों में से एक का तो अंतरदशा आएगा उसमें आप प्रयास करो अगर आप इतना ही दशा ओरियेंटेट स्पिरिछलेटि तुम्हें आपको बता लाँ दोनों में से एक का दशा आएगा अंतरदशा में या वो किसी को दृष्टी डाल रहे होंगे उनका दशा आएगा गुरू का तो तुम्हें तीन दृष्टी है कुस तो होगा आपके चार्ट में अगर आप करना चाहते हो तो कर लोगे वही जो बात भगवत गीता में लिखी है कि कर्मन देवादिकारस ते माफलेशु कदाच आप करम तो करो आप एफर्ट तो करो फ़ल तो उपर वाला देगा और जब आपकी दशा आएगी उसमें भर-भर के देगा आपकी यह क्यों सोच रहे हो कि दशा आएगी तभी मैं एफर्ट करो हाँ हाँ दशा तो रिजर्ल्स का टाइम है ना हाँ हाँ चलिए बहुत अच्छा लागा थैंक्यू बेरे माच मुझे पता नहीं मेरे हिंदी कैसी रही बहुत अच्छी रही मैं अपने सभी दश्रकों काऊंगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो लाइक ज़रूर करे और कमेंट करें कि भावजीत के साथ आप और क्या सुनना चाहते है इन स्टीम का प्रयास रहेगा कि इनको दुबारा इस मंच पर लाया जाए इनके चैनल का नाम एक्जॉटिक एस्टॉलोजी है वहाँ पर अपने वीडियो अप्लोट करते रहते है हमारा चैनल एस्टॉलाई सूत्रा है जो आप देखी रहे है इनके साथ आपने अगर हमारा चैनल भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और आपने वीडियों को सुनते रहें जैश्राम जैश्राम